MALLIKA SHERAWAT क्यों हो रही है RAPE के लिए TROLL, मैं आपको बताऊंगा। MALLIKA SHERAWAT जो है वो एक बॉलीवुड की अभिनेत्री है। नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, खमागिनी, केम छो के रोहाल के सकाय। मैं हूं करण रजानी, आप देख रहे हैं बॉलीवुड की खबरें लगातार हमारे साथ हमारे चैनल BollywoodHelpline पर। दोस्तों, MALLIKA SHERAWAT के मर्डर के बाद तिग्मांशु के साथ जो उन्होंने लिप लॉकिंग की थी, यानी कि 60 टाइम्स, 60 बार जो लिप लॉकिंग की थी मर्डर में, वो तो इतनी ज़्यादा फेमस हो गई कि MALLIKA SHERAWAT के नाम पे बस लोग यही कह रहे थे कि जो भी गलत काम होता है वो MALLIKA SHERAWAT की वजह से। ऐसे में कुछ लोग हैं जो उन्हें काफ़ी दिनों से TROLL कर रहे थे और कह रहे थे कि जो हमारे भारत में जो, अ, RAPE हो रहे हैं वो MALLIKA SHERAWAT जैसे लोगों की वजह से हो रहे हैं, जो घिनौने काम करते हैं बॉलीवुड में, फिल्मों में, यानी कि जो अभिनेत्री जो काम करती है, ऐसे में MALLIKA SHERAWAT को सबसे बड़ा टारगेट बना। अगर आप मर्डर पिक्चर की बात करें तो उन्होंने टू पीस बिकनी पहना हुआ है जहां पर वो लिप लॉकिंग कर रही है, लेकिन ऐसे में एक इंसान को गलत ठहराना कहीं ना कहीं गलत होगा। बोल उठी MALLIKA SHERAWAT। MALLIKA SHERAWAT ने कुछ ऐसा बोल दिया जहां से सारे फैंस जो है वो सन्न रह गए। लेकिन सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल BollywoodHelpline को और बेल आइकन पर प्रेस कर ले। दोस्तों, MALLIKA SHERAWAT कहती है कि अगर मुझे, अ, ये गंदे काम ही करने थे और अगर तुम लोग मुझे RAPE के लिए जो, अ, जिम्मेदार ठहरा रहे हो कि यहाँ पर जो RAPE हो रहे हैं वो मेरी वजह से हो रहे हैं, तो मैं 20 से 30 फिल्में नहीं छोड़ती। जी हाँ, बहुत बड़ी खबर दोस्तों, MALLIKA SHERAWAT खुद कहती है कि मैंने 20 से 30 फिल्में शो-, छोड़ी है, अ, बॉलीवुड की, क्योंकि मुझे समझौता करने के लिए कहा, कास्टिंग काउच के लिए कहा। कितनी बड़ी बात है दोस्तों, लगातार एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक बॉलीवुड की बड़ी बड़ी अभिनेत्री आ रही है। अब वो अभिनेत्री आ रही है जिन पर इल्जाम लगे थे कि RAPE उनकी वजह से होता है, तो वो कहती है कि अगर मेरी वजह से होता है तो ठीक है, लेकिन इतना सुन लो कि मैंने 20 से 30 फिल्में ठुकराई है और मैं आज खुलेआम कहती हूँ कि वो सामने आए जिन्होंने मुझसे कहा है कि समझौता करे। मैं ना कभी समझौता करूंगी, ना मैंने कभी किया है, और मैं सभी से कहूंगी कि समझौता और कास्टिंग काउच ना करें। बहुत बड़ी बात है दोस्तों, MALLIKA SHERAWAT अगर ये बात कहती है तो दोस्तों प्लीज़ किसी एक इंसान के पीछे ना पड़ जाएं। अब देखें कि वो इंसान के ऊपर क्या बीती है और उसने वो मूवी एंटरटेनमेंट के लिए की थी, लेकिन उसके बाद उसके साथ में क्या क्या हुआ है वो भी आप देखें। आप देखते रहे बॉलीवुड की खबरें हमारे साथ हमारे चैनल BollywoodHelpline पर। मैं हूं anchor Karan Rajani. Take care and good bye.